तो दोस्तों, आज जो इस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, इसमें सिर्फ आप मोबाइल नंबर डाल के क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं, मतलब पे लेटर का लिमिट ले सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे, Simpl Pay Later बोल के सर्च कर लेंगे, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन आएगा। आप जैसा कि देख सकते हैं वन मिलियन जो है डाउनलोड है, फोर पॉइंट फोर का रेटिंग है, तो अच्छा ही है, इसका मतलब ऐप एप्लीकेशन जो है अच्छा है, ठीक है। तो इसको डाउनलोड होने के बाद सिंपली जो है ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रोसीड वाला ऑप्शन दिखा, इस पर क्लिक कर देंगे। जब प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन आएगा कि इस ऐप को कहाँ कहाँ आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे जैसे देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद नीचे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। सिंपल है, आप अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर नीचे गेट ओटीपी का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देंगे। तो आपने जो नंबर डाला है, यहाँ पे जो नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करेंगे, या फिर अगर आपका सिम मोबाइल में लगा हुआ तो ऑटो फिल होगा, जैसा कि देख सकते हैं ऑटो फिल हो गया। उसके बाद अब यहाँ पर क्या करना है, आपका first name, last name, age डालनी है, जेंडर चूज़ करनी है, ईमेल आईडी, उसके बाद टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है, उसके बाद वेरीफाई केवाईसी वाला पे क्लिक कर देना है। तो मैंने सारा चीज़ फिल कर दिया। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं। टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर वेरीफाई केवाईसी का ऑप्शन है, इसको क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद अब जो है ईमेल आईडी पर भी एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे। अपना ईमेल जाके चेक कर लेंगे, जैसा कि मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। ईमेल आईडी पर जो है एक ओटीपी हमारे Simpl Pay Later की तरफ से आ चुका है, जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे Simpl Pay Later की तरफ से आ चुका है। तो ये ओटीपी हम वहाँ पर फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो ओटीपी हम यहाँ पे डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद ये ऑटो वेरीफाई हो जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे। अगर आप एलिजिबल होंगे तो यहाँ पे आपको लिमिट देखने के लिए मिल जाएगा, मगर यहाँ पे देख सकते हैं कि मुझे जो है वेट लिस्ट में रखा गया है, ठीक है। हम एलिजिबल अभी नहीं है, क्योंकि देखिए ये एप्लीकेशन नया आया है अभी, ठीक है। तो अभी इसका जो है प्रोसेस या फिर इसका सिस्टम अभी सबको ये बना रहा है। तो जैसे हो जाएगा तो ये बोल रहा है कि जैसे ही हम एलिजिबल हो जाएंगे हमको ये नोटिफाई करेगा, यानी या तो मैसेज भेजेगा या फिर ईमेल करेगा। तो अगर आप भी ऐसा करते हैं तो हो सकता है आप एलिजिबल हो जाएंगे, और एलिजिबल हो जाएंगे तो बिना कोई डॉक्यूमेंट्स, यानी ना तो आधार कार्ड लगेगा ना pan card लगेगा, सिर्फ यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर से ही आपको यहाँ पर कुछ पे लेटर का लिमिट मिल जाएगा, फिर उसका आप ऑनलाइन शॉपिंग के लिए यूज़ कर पाएंगे।